हें गैस वेलकम बैक टो मैं चैनल मनिशा लकरा ब्लॉग में नमस्ते और जोहार आप सभी को आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मेरा वाइस को क्या हो गया तो मुझे थोड़ा से सद्धी हो गया है बच्चे चले गए और मैं काफी लेट में पहुचे आप लोग देख सते वो थोड़ी से बचे लोग पैठे वे हैं और मैं काफी लेट में पहुची स्कूल तो दिशान पूछ रहा है कि ममा इतना लेट क्यों हुआ आपका बहुत कंप्लें कर रहे तो दिशान पर इसके इतने देर वेट करने के बाद फिर भाइया आ जाते हैं और मैं अची थरह से घर को लॉक कर दी हूँ सारे तरब और ये रहे रैपिटो वाले भाइया और इसके बाद दिशान पूछ रहते क्या ये अंकल हम लोग को बस स्टैन छोड़ देंगे तो हम बोले कि हां क्यों नह बस स्टैन के लिए तो मैं पहुंच गई बस स्टैन रैपिटो वाले भाइया को पैसा दे दिये तो मैं दिन का लंच नहीं की थी घर में भी नहीं बनाई थी तो सोचे कि चलिए कोई भी रेस्टराण दिखे का बस स्टैन में तो आपर जाके हम लोग लंच कर लेंगे तो १करन के चलिए अएफर भी फेर मैं फर्माइस थी ओडर करना वह दो ऐढसे दे तो फिर हम लोगost ब्र shall चिपन रइस और खते हैं खाते हैं खाता है क्षान और बहुत ज्याला ही भू운कchutz लगा था और भूब हलेगे तो हुआतe हैं हम लोग करते हैं तो लंज करने के बाद मैं टिकट भी बस का करवा चुकी हूँ और चलते हैं अब सीट में बैठते हैं और बैठने के बाद फिर वहां से निकल गए और फिर एक जगा बस रुकी थोड़ा देरी रेस्ट करने के लिए और हम लोग भी बैठे बैठे काफी देर ठक चुके थे तो कि सोचे के चलिए रेस्ट था चोटा सा तो फिर हम लोग वहां चलते हैं और कुछ भी खाते हैं तो मैं ने मतलब मिठाई का लिए और जिशान को चाहिए था ठाचे तो जिशान को लिए दिए चिप और से लेडिये बाद वहां से फिर हम लोग जमशितपुर के लिए आगे निकल गए तो मैं पहुंच गए जम्षितपूर पापा आए थे रिसीव करने के लिए स्कूटी में तो चली अब घर शलते हैं और काफी हम लोग ठक चुके थे फिर शाम हो गया था फिर मैं रेडी हो रही हूं और सबको ही रेडी हो रही है और सबसे चोटी सिस्टर न और उसके बाद फिर हम लोग रेडी होने के बाद फिर हम लोग सब आधा जन कार में जाने वाले थे आधा जन बाइक में जाने वाले थे तो हम लोग वहाँ से भी निकल गए साक्षी के लिए तो हम लोग पहुँच गए हैं फाइनली साक्षी मार्केट और चलते हैं अब थोड़ा सब लोगों पैदल चलना पड़ रहा है तो पर ममी पापा लोग भी पीछे में थे तो यह रहा रेस्टरांट में तो पहली बार जा रही हूँ बहुत ही मतलब अच्छा वाइब देख रहा है और अच्छा लग रहा था डेकोरेशन सब भी अंदर का काफी अच्छा था तो हम लोग अंदर जा रहे थे तो यह एक तरह है का मतलब थोड़ा से अच्छा था मतलब थोड़ा सांत वाला प्लेस था और अंदर जाईएगा तो वहां पर थोड़ा बार टाइप का है तो वहां पर ड्रिंक्स भी मिल रहा था तो फिर हम लोग सोचे कि चली अब अंदर शलते हैं वहां कभी मतलब कैसा है व्यू आप मतलब देख सकते हम लोग भी मतलब देखने के लिए ही उसे थे और फिर बैठे हम लोग को बहुत नौइज मैसूस हो रहा था तो एक दुसरे से हम लोग बात भी कर रहे थे तो सुना ही नहीं दे रहा था तो फिर हम लोग सोचे की चली अब बाहर शलते हैं और मतलब प्लेस में हम लोग बैठ जाते हैं और फिर फाइनली हम लोग बाहर आ गए थे और अब ममी पापा लोग का एनिवर्सरी का केक कट रहा है चलिए अब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं प्लेस में लोग सेलिब्रेट करते हैं अब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो फाइनली केक कट चुका है और बहुत हम लोग ओमी का वेट के बहुत लेट में उलोग पहुंचे फुआ ओमी भाई और उसकी फ्यान से बहुत जादा लेट में पहुंचे केक कटने के आदा गंटा बाद उलोग पहुंचे होंगे काफी लेट में पहुंचे उलोग तो चली तब हम लोग चलते हैं खाने के लिए सबसे पहले और के बेबी कॉन चिली और इसके बाद फिर और के चिकन लॉली पॉप और फिर इसके बाद कोल ट्रिंग् अब बाद था और हम लोग बैटके खा रहे थे आधा फजन इधर बैटे वे थे हाफ जन वहां बैटे थे फिर हम लोग सोचे कि खाने के बाद स्टार्टर्स खाने के बाद फिर अंदर गए डांस के लिए करने के बाद फिर हम लोग में कोर्स खाने के लिए बैट जाते हैं और सब बैटके खा रहे हैं मैं तो पीछे रह गई वीडियो शूट करने के जलते और फिर चली अब मैं भी खा लेती हूं तो हम लोग का डिनर हो गया है अब हम लोग यहां से निकल रहे हैं घर के लिए और मैं काफी जाधा ठक चुकी हूं क्योंकि राची से जमशित पूर आना फिर मुमी पापा का एनिवर्सरी अटेंड करना तो दिन बर आज मेरा पूरा मतलब बहुत जाधा ही मतलब ठक चु करिएगा और बेल आइकान जरूर दाबिएगा और आप इस चैनल में आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हम लोग नेक्स वीडियो में बाई